गुर्मोर्णी सुडेंस कैसे हो आप सब तो आज हम SST का नेस्ट चैप्टर शुरू करते हैं क्या नाम है इसका मीन्स मीन्स ओफ कॉम्निकेशन तीक है यह है चैप्टर नमबर टैन तो इसको रीड करते हैं एक बार sometime we cannot visit our friends and relatives living in far off places they too cannot do the same so we send and receive messages sending and receiving messages is called communication communication क्या होता है जैसे कि अभी मैं आपको information डे रही हूँ तीक है मैं अपनी आपको information यह कोई भी आप बोसके message message में क्या होता है message में होगी है information जैसे आपको मैंने अभी एक्जामपल गिया कि जैसे कि मैं आपको अभी कुस message डे रही हूँ information डे रही हूँ है ना और आप क्या कर रहे हैं उसको रिसीव कर रहे हैं आप उसको ले रहे हो तो sending मतलब बेजना और receiving मतलब मिलना जब यह दोनों चीज message में हो जाती है उसी को बोलके है communication ठीक है communication से क्या होता है को डो जगे पर होता है यह दो लोगों के बीच में होता है यह एक जना दूसरे जने को को information दे रहा है ठीक है आप हमारा topic किया था means of communication इसका मतलब क्या हुआ आप एक example लीजिए इसका जैसे कि आप अपने घर पर हो आपको अपने डोस्त से बात करना है लेकिन जो आपका डोस्त है वह आप घर के पास नहीं रहता है वह रहता है बहुत दूर तो आप किस चीज का यूज करोगे अपनी बात उसके साब बात करने के लिए आप क्या यूज करोगे टेली फोन यूज करोगे या मोबाइल फोन यूज करोगे है ना या फिर ओ सकता है कि आप पोस्त मैं आप कोई पोस्त लिखकर कोई लेकर लिखकर आप उसको बेश सकते हो है ना यह लग ला संचार है ना अलग लग तरीके आप जिस करीके से आप कर सकते अपने दोस्त से तो इसी को ही बोलके है मीन्स ओफ तांस्पोर्टेशन आगे समझ में आगे बढ़के हम Communication of Messages to an Individual is called Personal Communication तो क्या बताएगा इसमें? Communication of Messages to an Individual Personal Communication वो Communication माना जाता है जिसमें जब कोई भी Message अब एक जने को दे रहे है जैसे कि अभी मैंने आपको एक्जांपल गिया कि आप अपने अपने दोस्त से बात कर रहे हो ठीक है यह है Personal Communication या आप एक जने से दूसरे एक जने से आप बात कर रहे हैं ठीक है जैसे आप अपने फ्रेंड को टेलीफोन करते हो मुबाइल फोन करते हो एक साइड आप हो और दूसरे साइड आपका फ्रेंड है तो यह हो गया Personal Communication जिसमें आपस में Communicate करते हैं ठीक है सब में आगया Personal Communication आप सब में इंटर्व्यू गेखा होगा इंटर्व्यू में क्या होता है सामने एक जना बैठा होता है और एक जना उनसे कोशन पूछ रहा होता है और दूसरे वला इंसान जो है उसको रिप्लाइ कर रहा होता है बगता रहा होता है तो यह भी हमारा Personal Communication में आठा है ठीक है इसके एक्जाम्पल्स क्या क्या हो गए पोस्कार्ड इनलेंड लेक्टर्स एन्विलप टेलीफोन सेलूलर मुबाइल और मीन्स और परसनल कॉम्णिकेशन पोस्कार्ड हो गया जैसे आप लेक्टर्स लिखकर बेज रहे हो ठीक है कैलीफोन कर रहे हो मुबाइल से बाग कर रहे हो यह सब क्या हो गया हमारा Personal Communication ठीक है हम आगे बढ़के हैं Communication of our masses to our masses is called mass communication अब mass communication क्या होता है कि जह हम कोई भी message बहुत सारे लोगों तक पहुचाना है उसी को हम बोलते हैं mass communication एक्जामपल रेडियो, टीवी, नियूस पेपर, मैगजीन, कम्प्यूटर और means of mass communication तो क्या बटाएगा इसमें कि mass communication क्या होता है जैसे कि जब एक message को बहुत सारे लोगों तक पहुचाना होता है उसी को हम क्या बोलते हैं mass communication जैसे कि रेडियो, टीवी, नियूस पेपर इन सब में क्या होता है कि जैसे आप रेडियो सुन रहे हो कोई एक information है आप अकेले नहीं हो रेडियो सुनने के लिए ऐसी बहुत सारे लोगों जो रेडियो सुनते है तो अगर रेडियो पे कोई भी एक message आएगा और वो message एक अकेले इनसान के पास नहीं जाएगा वो जाएगा वो सारे लोगों के पास है ना? तो मास मतला जहां हम बहुत सारे लोगों से बात करते हैं उसी को बोलके है मास communication ठीक है? जैसे निउस पेपर है निउस पेपर में क्या होता है? जो भी निउस होकी है हमारी वो सारी लिखी हुई होकी है ऐसा नहीं है उसमें कि एक जने को निउस पेपर मिल रहा है दूसे जने को निउस पेपर नहीं मिल रहा है ना? बहुत सारे लोग निउस पेपर यूज करते है कभी कभी क्या होता है? जो गौर्मेंट होती है, हमारी सरकार होती है आगा उनको कोई मैसेज हम तक पोचाना है तो क्या करता है वो? वो टेलिविजन का यूज करता है, टीवी का यूज करता है निउस पेपर का यूज करता है ताकि जो इंफोर्मेशन है वो हमारे पास आ सके इन ओल्गर टाइम्स होर्स राइडर्स एंड पीजिन्स वर यूज तू सेंड मैसेजिस बट तुड़े वी हैब इजी एंड फास्ट मीन्स ओप कॉम्यूनिकेशन तो अज यह को हम आज की टाइम की बात कर रहे है प्राने की टाइम में क्या हुआ करते हैं होर्स राइडर्स और पीजिन्स ठीक है इनके द्वारा ही मैसेज का पोचाने का काम किया जाटा था आज के टाइम में क्या हुआ जो कॉम्यूनिकेशन का जरिया है जो बात्चिक करने का जरिया है हो और जगा एजी हो गया है दिंगा आसान हो गया और जगा वह फास्ट हो गया है ठीक है कि अगर हमें किसी से बात करनी हो तो हम जलगी से फोन मे लाएंगे और उनसे से बात कर कर सकते हैं है न प्राने है मोबाइल फॉन नहीं थे जह जो स्पीड वह कैसे की स्लो ते पीजफ Himself का यूजफार्ण्य है पॉस्टार्टाज यूजफ गशान ये एंसन में एक होड़ा टाइम लग जाता है कि अच्वाज नहीं टाइम lors से इजी है सबसे असान है और सबसे जगा फास्ट है अब सामने पिच्चर गेखिए यह है रेडियो ठीक है यह है टैली फॉन यह कंप्यूटर है प्राने टाइम पर इस तरह का यह कंप्यूटर हुआ करते हैं यह टैली जीजन है अब नीचे के आईए यह है मैगजीन मोबाइल फॉन और इनलेंड लैकर्स इनलेंड लैकर क्या होता है कोई हमें बड़ा letter लिखना हो कोई बड़ा message लिखना हो तो उसके लिए हम inland letters का use करते है और ये बस हम इंडिया में ही use कर सकते है ठीक है जिसे postcard होता है न उसी करीके से हमारा inland letter होता है जो हम इंडिया में use करते है ये सामरे picture में गे रखा है आपको ये inland letter और ये postcard ठीक है इसमें आपको stamp लगाना होता है इसमें पूरा आपको address लिखना होता है आपको अपनी जगे का pin code के साथ आपको पूरा address लिखना होता है ठीक है इसको read करके पहले फिर इसको समझेंगे Letters are the most popular means of communication We write our message on a postcard inland letter or an envelope send it to friend and relatives in any part of the country or world We write the complete address with pin code of the area To whom it is to be sent We put our letter in letter boxes They are taken to post office इन्होंने क्या बक्ता आया है इसमें जो letters होते हैं ठीक है तो खट हम लिखते हैं और बहुत जागा for popular means of communication माना जाता है इसमें हम क्या करते हैं We write our messages on a postcard और जो ये postcard होते हैं इंग्लेंड letters होते हैं इसमें हम क्या करते हैं इसमें जो भी हमारा message होता है उसको हम लिखते हैं और हमें जो postcard होता है या भी inland letters होता है इसके उपर जिसके पास भी हमें बेजना है letter उसका address यहाँ पर आ जाता है पिन कोड के साथ क्योंकि जो letters होते हैं इसके पूरा अच्छे से हमें address लिखना पड़ता है उसके साब pin code लिखना पड़ता है जिसके वज़े से क्या होता है जब postman letters को देने जाता है घर पे उनके तो उनको कोई परेशानी नहीं होती है address डूनने में ठीक है जिसके वज़े से उसमें पूरा address लिखा जाता है और पिन कोड लिखा जाता है और आपने एक letter box के खाओका ठीक है रेड कलर का एक box होता है letter box उसमें ये चिखिया डालगी जाती है और फिर इन चिखियों को post office लेकर जाया जाता है ठीक है from there they are sent to different places by buses, train and aeroplane letters are delivered to addresses by a postman urgent letters are sent through speed post of courier जब letter post office पहुच जाता है उसके बाद अलग-अलग places के according transfer का यूज किया जाता है जैसे की bus, trains या फिर aeroplane aeroplane कभ यूज करेंगे जब दूसरी country में होगा हमारा letter है ना train कभ यूज करेंगे जब दूसरी स्केक पर होगा हमारा letter वहाँ पर हमें पहुचाना होगा उसके according ही जो transport होटा है उसका भी यूज किया जाता है कभी कभी क्या होटा है जो letters होटे हैं urgent letters याने की एसे लेकर जिसको पौचना बोजाका मतलब कि हमें ये लेकर जल्दी से उन के यहाँ पर पौचाना है urgent letters क्या होका है ये लेखा हो urgent collector urgent letter क्या होका है कोई हमें urgent बाक है वो हमें जल्दी से पोचानी है ठीक है उसके लिए हम क्या यूज करते है Speed Post और Courier के नाम से भी हम इसको जानते है Speed Post में क्या होता है जो Lector होता है वो एकना Time नहीं लगाता है पोचने में जिकना एक Simple Jump Lector बेसके हैं उससे ठीक है और जो Lector Deliver करता है वो कौन होता है वो होता है Postman Do you know? Indian Postal Service is the largest in the world जो Post Service जो हमारे इंडिया में होती है ये सबसे लंबी मानी जाती है पूरे वर्ल्ड में आपके सामने पिच्चर है यह है टैली फोन ठीक है आपने शायगी यह आपने टैली फोन देखा होगा आप अपने पेजन से भी पूछ सकते हो कि वो आपको अच्छे से बटा पाएंगे उनके टाइम पर टैली फोन इस टाइप कंप्यूटर से इस टाइप का चलन था We send urgent message to telegram Messages thus send reach the destination within hours Messages are written neatly in brief They are sent to telegraph office जैसे कुछ urging message होके जिसका पोचाना वो जगा जिरूरी होता है और यह किस से पोचाया जाका है? टैली ग्राम से पोचाया जाका है टैली ग्राफ office होता है वहाँ से टैली ग्राम किया जाका है टैली ग्राम होता है message send करना वो कुछ ही गंटे में message उसके destination पर पोच जाका है अब destination मतलब जहाँ पर हमें वो message पोचाना है उसी को हम बोलते हैं destination यह लिखा हुआ destination जहाँ पर भी हमें कोई message पोचाना है उसको बोलते हैं destination अब जहाँ हमें कोई urgent message हमें बेजना है तो हम वो बेजेंगे telegram से और telegram कहां से send किया जाका है telegraph office से और जो उसमें message लिखते हैं किस करा message लिखा जाका है उसमें नीकली मतलब एकुछ साब और brief में brief में मतलब ना जाकर लंबा मतलब छोटे पेले ग्राप में ही पुछोगे से message में ही अपनी सारी बात बोल देना अब टेली फोन है सामने पिच्चर में भी हमने गेखा टेली फोन की help से हम क्या करते हैं हम direct अपने relatives और अपने friends से जुड़ सकते है यह हमारा टेली फोन है वो सबसे जगा fast means of communication माना जाता है through std and isd we can connect them in any city or country of the world जो std होता है std क्या होता है इसमें क्या होता है अगर हम एक जैसे मुझे हम दिल्ली में अगर मुझे मग्या प्रगेश में बाद करनी है जब हम std का use करते हैं जब हमसें thành डोस टेक के बीच में बाद चीक करनी हैं उसके लिए हम std का you करते हैं और ISD क्या होता है जैसे कि इंडिया को अब बात करनी है अमेरिका में तो किस से बात कर सकता है वो ISD से ठीक है ISD होता है जह हम दो कंटी के बीच में बात करते हैं और STD क्या होता है जह हम दो स्टेक्स जैसे की बिहार से हिमाचल हो गया ठीक है और क्या हो सकता है उत्राकंट से हम तेमिल लागू हो गया ठीक है इसमें हम STD का यूज़ करते हैं इस देज पीपल यूज़ मुवाइल फोन्स वी कैन कॉन्टेक आप परसन एनी वेर एनी टाइम वेक डा हैल्प ओफ डेम आज के काई में क्या हो गया है हम मुवाइल फोन यूज़ करें सामने आपके पिचल बनी हुई है ठीक है यह वली हम मुवाइल फोन यूज़ कर रहे हैं मुवाइल फोन के वज़े से क्या है हम कभी भी कही पर भी अपने किसी दोस्त से अपने किसी इलेक्टिप से किसी से भी हम बात कर सकते हैं ठीक है तो फेक्स रिटन मैसेज़ अर सेंड अब फेक्स का यूज करके हूँ हैं जो लिखिक में मैसेज होता है फेक्स का यूज करके में जो लिखिक मैसेज किया जाता है उसको बेजा जाता है और ये कुछ ही सेकिंड में ये सेंड हो जाता है अब क्या है आज के काई में इंटरनेक ना आगे बढ़ रहा है है ना पूरे वर्ल में ये पोपुलर हो चुका है जैसे यहाँ पे मैंने कंप्यूटर चला रखा है अगर किसी और कंट्री में वर्ल में किसी भी जगे पर हम किसी भी यूजर जो कंप्य का यूज कर रहे है उसके साथ हम इसली केनेक हो सकते है किसके द्वारा इंटरनेक के द्वारा जिसे एक इंडिया में है और एक मानले के रश्या में है ठीक है तो ये डोनों आपस में connect हो सकते हैं इंटरनेक की help से आप भी गेख सकते हो आज से टाइम में इंटरनेक का चलन किस करो उपर आ रहा है तो सामने है आपके सामने है fax machine और ये है ये fax machine ये है newspaper ये बॉपने में बस्कों थे रहाँ है वे वाँ माँ इंटरनेक के सब्सक्राइब अंटरनेक कर लिए रहाँ है है ये तो अ नवर से ये हैं वे तो आ रहाँ है number of people at the same time रेडियो, टेलिविजन, न्यूस पेपर ये सब क्या है? ये सब है mass communication क्यों बोला गया है इसको mass communication? क्योंकि कोई भी message हो गया या कोई भी news हो गई हम बहुत सारे लोगों तक एक ही time पर ही message हम पुचा सकते हैं जैसे कि आप newspaper में आप read कर रहे हो ठीक है? newspaper में क्या होगा? बहुत सारी news आएगी और एक ही time पर उसब newspaper पूरे हमाई country में फैल जाएंगे और हर कोई उस newspaper को आप read कर सकता है सेम radio के साथ होगता है कभी कोई information हमें पोचानी हो radio के help से कि जैसे कि गौम हमाई सरकार है जैसे उनको बटाना हो कि आप हम ये नई योजना लेकर आ रहे हैं तो किसका यूज करेंगे वो? रेडियो का यूज करेंगे newspaper का यूज करेंगे telephone का यूज करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये इन सब चीजे से connect कर सकते हैं जोड सकते हैं रेडियो टेलीबीजन आर और ग्रेट हेल्प फोर डोस हूँ डूनो नो हाव तू रीड एन राइट और जो रेडियो और टेलीबीजन होता है ये उन लोगों को भी हेल्प करता हैं जो एकनी असानी से रीड और लिख और पढ़ नहीं पाते हैं जैसे कि जो पढ़े लिखे होंगे वो निउस्पेपर को इसली असानी से पढ़ सकते हैं लेकिन रेडियो और टेलीबीजन के लिए क्या चाहिए हमें उसमें बस सुनने का काम होता है हमारा है ना तो बहुत सारे लोग रेडियो टेलीबीजन की हेल्प से सुनकर ही पढ़ना और लिखना भी सीख जाते हैं तो बहुत सारे लोग है जो पढ़ और लिख नहीं सकते वो क्या कर सकते हैं वो टीवी को देख सकते हैं वोच कर सकते हैं रेडियो को सुन सकते हैं जिसके द्वारा कोई भी हमारा मैसेज होगा कोई भी किसी को मैसेज पोचा रहा हो तो वो उनको असानी से मिल सकता है Do you know रेडियो वोच इन्वेंकिड बाए मार कोनी जो रेडियो है वो किसने बनाया है मार कोनी ने अब आपके सामने पिच्चर है पिच्चर में क्या है कीवी है कीवी में कुछ लिका हा रहा है अब क्या है आप तेवी में जब वो देखेंगे तो चीज को captureंगे मतलब की वो चीज़ को समझेंगे कि टीवी में क्या information हमें दी जा रही है ठीक है Now, second like are used for communication It is possible to watch the live telecast of an event which takes place in the far off place of the world For instance, we can see the telecast of a football match played in the Germany और आज के टाइम में क्या हो गया आज से टाइम में सैके लाइक बन गई है एक माग्यम बन गया है जिससे हम कोई भी message को पोचा सकते है और हमें message कोई भी मिल सकता है अगर किसी भी जगे पर live telecast हो रहा है उसको भी हम किसी भी जगे पर बैक कर देख सकते है एक्जामपल जैसे कि जर्मनी में football का match हो रहा है ठीक है अब उसको डिरेक्ट इंडिया में जो live आएगा वो किसकी help से आएगा वो है safety light जैसे बहुत सारे match हमारे होते हैं या फिर बहुत सारे ऐसे event होते हैं जिसमें क्या होता है जो live होता है वो हमें डिक्ता है कि उस time पे महाँ पर क्या चीज़े हो रही है और वही चीज हमारे television में या फिर radio में वो हमें चीज़ देखने को मिलती है ये सब किसकी help से है ये सब हमारे second light की help से किया जाका है जैसे सामने picture में गेख सकते हो ये एक second light है ये अर्थ के बिलकुल बहार है जो भी signals होते हैं वो एक जगे से दूसरे जगे ये पोचा data है Means of communication are very useful for us We get information and messages to them The means of communication have made this world a smaller place जो means of communication है आज की काई में बहुत जगा useful है और इससे क्या होगा हम इसमें कोई भी information हो कोई भी message हो उसको easily असानी से पोचा सकते हैं ठीक है अब word power पढ़के है Communication To send or receive a message कुछ message भीजना या हमें मिलना उसी को ही क्या बोलके है Communication और जो communication होता है वो लिखकर भी किया जाता है और बोलकर भी किया जाता है Pin code Pin code की full form क्या होती है Postal index number of an area Area को कुछ एक number किया जाता है जिसके इसाफ से हम जिसके वज़े से जो postman होता है उस lector को easily deliver कर देखता है Urgent Urgent मतला Something which has to be done At a very short notice कुछ ऐसा काम जो हमें बहुत कम टाइम पर करना होता है उसको बहुते अर्जेंट Satellite A body that moves around a planet एक बड़ी सी बोड़ी टाइप होकी है जो हमाई प्लैनिक के आसपास घूम्टी है और यह manmade सैकिल लाइक है यानि की जो इनसानों ने बनाया है ठीक है यह हो गया हमारा आज का चैप्टर इसको आप अच्छे से रीड करना और इसकी जो एक्सेसाइस उसको ट्राइ करने की कोशिश करना ठीक है चैप्टर को आपको डीडिंग की प्रैक्टिस करनी है और समझना है कि इसमें क्या लिखा हुआ है कल मिलेंगे अपनी नेक्स क्लास में अपना घ्यान रखिएगा तो थेंक यू